नमस्कार दोस्तों आईए आज हम सभी दालचीनी के फायदे और नुकसान के संबंध में जानकारी प्राप्त करते हैं दालचीनी का प्रयोग दो तरीके से होता है मसाले के रूप में और दवा के रूप में दोनों के रूप में इसका लंबाई इतिहास है वास्तों में प्राचीन काल में यह मसाला इतना बहु मुल्य खाजाना माना जाता था कि इसकी कीमत सोने से भी ज्यादा थी यह दालचीनी के पेण की भूरी छाल से बना होता है और बाजार में सुखे ट्यूबलर या फिर दालचीनी पाउडर के रूप में उपलब्ध है दालचीनी की लगभग 116 में है दालचीनी में एक मनमुहक सुगंध के साथ साथ एक मीठा सा और उश्म स्वाद भी है दालचीनी के मुख्य स्वास्थे लाव चाल में पाय जाने वाले आवश्यक तेलों से मिलते हैं इन तेलों में सीना मालडिहाईड, सीना माईल, एसिटेट और सीना माईल मध्यनामक सक्रिय घटक होते हैं दालचीनी में शक्ति शाली, रोगान रोधी, एंटी इन्फलमेंटरी, संक्रमण विरोधी और एंटी क्लोटिंग गुण होते हैं यह एंटी ऑक्सिडेंट, पाली फेनोल और मैगनीज, लोहा और आहार फाइबर जैसे खनीजों का भी एक अति उतक्रिष्ट स्रोथ है यह सभी आवश्यक पूशक तत्व आपके शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं इसके अलावा यह शरकरा, कार्बोहाइटरेट, फैटी एसीड और अमीनो एसीड का एक प्राकृतिक श्रोथ है तो आएए अब हम जानते हैं दालचीनी के कुछ एक फायदों के बारे में, दालचीनी के फायदे मधुमेह को नियंतरित रखते हैं, जे हाँ सबसे पहला फायदा है, यह मधुमेह को नियंतरित करता है ताइप टू मधुमेह वाले लोगों के लिए दालचीनी एक वर्दान से कम नहीं होता है, दालचीनी टाइप टू मधुमेह पर सकारात्मक प्रभाव डालता है और मधुमेह रोगी को एक स्वस्त और साधारन जिवन व्यतित करने में मदद करता है, यह शरीर की इंसूलीन के प्रती प्रतिक्रिया को बढ़ावा देता है और इस प्रकार रक्त शरक्रा के अस्तर को समान्य बनाए रखने में शरीर की सहायता करता है, नियमित रूप से प्रती दिन डेढ़ चमच से कम दालचीनी लेने वाले टाइप टू मधुमेह रोग्यों में रक्त शरक्रा का अस्तर कम पाया गया है, दालचीनी के मधुमेह से संबंधित लाव उठाने के लिए दालचीनी को अपने दैनिक आहार में शामिल आप करें आपको लाव होगा, इसका उप्भोग बहुत ही सरल है, आपको बस दालचीनी पाउडर को सुबह अपने दलिया या कोई अन्य आह दालने तो यह मिश्रण भी मधुमेह के लिए लाव दायक होता है, अब जानते हैं हम दालचीनी की चाय आपके दिमाग की कार्य शिल्ता को बढ़ा देती है, इस संबंध में जानकारी प्राप्त करते हैं, दालचीनी ने अनेक शोधों में मानसिक सतर्कता में काफी सुधा लाने का परिणाम दिखाया है, इस अद्भूत मसाले की मनभावन सुगंध सुंग भर लेने से दिमाग सक्रिय हो जाता है, कंप्यूटर आधारित कारेक्रम पर काम करते समय दालचीनी की सुगंध संग्यानात्मक प्रसंस करण को बढ़ावा देती है, और ध्यान, स्मरण और कारियल शील समरिती से संबंधित मस्तिश्क के काम काज में काफी सुधार ला सकती है, जो लोग परिक्षा की चिंता या घबराहट से चिंतित हैं, वे मन को शांत रखने के लिए दालचीनी से बनी हुई चाय पी सकते हैं, यकिन मानिये यह वास्तों में आपके चिंता क को सों दूर भेज, उसे आनंद और एकाग्रता से प्रतिय स्थापित कर देगा, और आप खुशी खुशी अपना कार्य पूरा कर सकेंगे, दालचीनी का उप्योग आपके हृदय की रक्षा करता है, जिहां दालचीनी के विभिन इंटी इंफ्लेमेंटरी गुनों के कारण यह दिल और उसके आसपास की धमनियों को नुकसान और संक्रमड से बचाने में बहुत प्रभावी है, लोग आजकल बहुत से फैटी खाद्य पदार्थ का सेवन करते हैं, जो कोलेस्टरोल और वसा से परिपून होते हैं, इसकी वजह से जो पट्टिका और विशाक्त पद का निर्मार होता है, वेहरिदय को प्रेरित करते हैं, दालचिनी के उपयोग से शरीर को खराब कोलेस्टरोल से लड़ने में मदद मिलती है, जिसमें कुल कोलेस्टरोल का स्तर काफी कम हो जाता है, इसके एंटी इंफ्लेमेंटरी गुण भी आंतरिक उत्तकों में सूजन को ठीक करने और दिल के दोरे और बिमारी के जोखिम को कम करने में मदद करते हैं, दालचिनी के लाब लाएगा आपके कोलेन में सुधार, दालचिनी का एक अन्यलाब ये आपके कोलन में सुधार लाता है, दालचिनी, भाइबर, कैल्शियम और मैगनीज, खनीज का एक उतक् प्रभावत पादक सुधार ला सकता है दूनों यानि कि केल्शियम और फाइवर पित लवन को बांध देते हैं और उन्हें शरीर से निकालने में मदद करते हैं पित्य के निकास से फाइवर कोलन कोशिकाओं की छती को रोकने में मदद करता है जिससे पेट के कैंसर का खतरा कम हो जाता है डायरिया यानि कि दस्त और कब्ज सहित आईवी एस यानि कि इरिटेबल बोवेल सिंड्रोम के लक्षनों से राहत पाने में आहार फाइवर बहुत उप्योगी होता है डालचीनी के एक अन्य और शध्यगून को जानते हैं ये आपको कैंसर से बचा सकता है जिहां अध्ययनों से पता चला है कि दालचीनी कैंसर की कोशिकाओं के प्रसार को कम कर सकती है टेकसास विश्वविद्यालय में किये गए शोध के अनुसार डालच डालचीनी शरीर में कैंसर की कोशिकाओं में वरिध्य को कम करती है और जब आहार में इसे नियमित रूप से शामिल किया जाए तो यह कैंसर को रोखने में मदाद करती है डाल दालचीनी में कोमारीन नामक एक योगिक होता है जिसमें रक्त को पतला करने वाले गुण नहीं थैं इससे पूरे शरीर में रक्त परिसंचरण में सुधार आता है हालांकि यह ध्यान में रखना महतोपून है कि बहुत अधिक कोमारीन लिवर की कारेशिल्टा पर प्रभाव डाल सकता है और उसे शती भी पहुँचा सकता है इसलिए दालचीनी का उपयोग कम मातरा में करना उतकरिश्ट माना जाता है इसलिए कम मातरा में ही इसका प्रयोग किया जाना चाहिए दोस्तों इसके अलावा दालचीनी के औश्रधिय उप्योग करके आप चक्तेदार अधापतन का उपचार कर सकते हैं दालचीनी शक्तिशाली एंटी इंफलेमेंटरी गुन से धन्य है यानि कि भरी हुई है जो मस्तिश्क के आंतरिक उत्तकों की निरंतर सूजन को कम करती है दालचीनी शक्तिशाली एंटी इंफलेमेंटरी गुन से भरा हुआ होता है जो मस्तिश्क के आंतरिक उत्तकों की निरंतर सूजन को कम करती है इसकी इस प्रभाव से कई नियूरोलाजिकल विकारों से शरीर को सुरक्षा मिलती है दालचीनी के शक्तिशाली और प्राकृतिक घटकों में अलजाइमर्स, पार्किनसंस, मल्टिपल एसकेलेरोसिस, मस्तिश्क ट्यूमर और मेनिनजाइटिस सहीत विभिन्य प्रकार के नियूराइड जनरेटिव रोगों की शुरुआत को या फिर उन्हें पूनतर रोकने की शमता होती है इसमें दालचीनी के नुस्खें हैं कोलेस्टरोल कम करने के लिए बेहद ही फायदेमंद आये जानते हैं कैसे कम करता है ये कोलेस्टरोल को दालचीनी आपके रक्त में ट्राइगिलिसराइड्स और LDL यानि कि खराब कोलेस्टरोल के स्तर को काफी कम कर सकती है जिससे हिरदय रोग के जोखिम को कम किया जा सकता है दालचीनी में मौजूद सक्रिय संघटक कोशिकाओं की चीनी को चाया पचाय करने की शमता को 20 गुना तक बढ़ा देते हैं अपने कोलेश्टरोल के स्तर को नियंतरित करने के लिए एक दिन में एक बार दालचीनी पाउडर को अपने कॉफी में या अपने दलिया पर छेड़क कर इसका सिवन करना चाहिए दालचीनी के एक अन्य फायदे को जानते हैं ये श्वसन संक्रमन का इलाज करता है जिहां माना जाता है कि दालचीनी आम सर्दी और फ्लू को ठीक करने और उससे राहत दिलाने में बेहद उपयोगी है गल शोत गल शोत से छोटकारा पाने के लिए पीसी हुई दालचीनी के एक या दो चम्मच का सेवन ग्रीन टी या फिर सेव की मदिरा के साथ करना चाहिए आप श्वसन संक्रमन का स्परधी मुकाबला करने में दालचीनी के मदद करने के लिए निम्बु का रस भी मिला सकते हैं यदि आप सामाने सर्दी या खांसी से पीडित हैं तो गुनगुने शहद और दालचीनी के एक चोथाई चम्मच का मिश्रण बना लिजे और नाश्ते के बाद और सोने से पहले रोजाना दो बार पीजे आपको लाब होगा दालचीनी पौडर है गठिया के दर्द को कम करने में सहायक जिहां अध्यान के अनुसार दालचीनी ने गठिया दर्द से जुड़े साइटो किन्स को कम करने के लिए सकारात्मक प्रभाव दिखाए हैं मरीजों को सुबह शाम शहद के एक चमच के साथ दालचीनी पौडर का आधा चमच मिला कर खाने से एक हपते के बाद गठिया के दर्द में काफी रहत मिलती है और वे एक महिने के भीतर दर्द के बिना चल फिर भी पाते हैं दालचीनी के फायदे तो हम सभी ने जान लिये मित्रों लेकिन कोई भी चीज होती है या फिर औश्यद ही होती है उसके फायदे के साथ साथ अगर हम अत्यधिक मातरा में उसका सेवन करते हैं या फिर कुछे कैसी बीमारियां होती हैं जिन में हम उनका सेवन करते हैं तो य हमारे लिए फायदे की जगह लोस दे सकती है आई ये इस संबंध में जानते हैं क्योंकि ये जानना जितना जरूरी था अभी जानना कि क्या-क्या ये फायदे देता है उतना ही जरूरी है ये जानना कि कब हम इसका सेवन करें कब ना करें किस बीमारी में करेंगे तो नुकसा है हालनकि दालचीनी आपके स्वास्त के लिए बहुत फायदेमंद यह सोंच कर इसका अधिक सेवन बिलकुल ना करें यादि आपको ऐसा लगता है कि एक बार में बड़ी खुराक लेने से आपको दालचीनी का अधिक लाव मिलेगा तो आपकी सोच बिलकुल गलत है क्योंकि इसके अधिक सेवन का आपको लाव मिले न मिले परन्तु इसके साइड इफेक्ट्स का सामना आपको आवश्य करना पड़ेगा दालचीनी का सेवन करने में स्तनपान करा रही माताओं और गर्ववती महिलाओं को साउधानी बरतनी चाहिए वास्तों में दालचीनी का बड़ी मातरा में उपभोग जहरीला हो सकता है और आपके लिवर को नुकसान पहुँचा सकता है दालचीनी विशेश रूप से उसका तेल समय से पहले दर्द उत्पादन कर सकता है या फिर गर्भाशय के संकुचन को भी प्रेरित कर सकता है कुछ एक लोगों को दालचीनी से एलर्जी भी हो सकती है भले ही उन्होंने इसका सेवन पहले बिना किसी साइड इफेक्ट्स के किया हो लेकिन कुछ टाइम पर इलर्जी हो सकती है इसलिए ध्यान रखें दालचीनी के बहुत लाव तो हैं परन्तु आपको हमने जो अभी बताई पहले इसके लाव भानी को अच्छे से समझ लेना चाहिए और इसका सेवन उच्च मात्रा में नहीं करना चाहिए तो आप इसको अपने आहार में शामिल कीजिए और इसके लावों को उठाइए तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले अंक में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहदी महतोपून जानकारी को ले करके या फिर और शाधी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों